Hello friends, welcome back to my channel Divya help kitchen. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी तरीके से आप अपने बालों का कलर कैसे काला कर सकते हो, साथ साथ में बढ़ा सकते हो बालों को। अगर सफ़ेद बाल है उनको काला कैसे कर सकते हो, अगर आपके बाल फास्टर ग्रो नहीं करते तो उनको फास्टर ग्रो कैसे करवा सकते हो वो बताऊंगी। तो ये आज मैं काम आपको प्याज से ही बताऊंगी। तो बहुत ही आसान तरीके से आप अपने बालों की स्ट्रेंथ बढ़ा सकते हो, साथ साथ में बालों को शाइनी भी कर सकते हो। क्योंकि क्या प्रॉब्लम होती है आजकल, बाल तो बढ़ जाते हैं, बढ़ भी जाते हैं, किसी किसी के बढ़ते हैं, ऐसा नहीं है कि सभी के बढ़े, पर वो काले नहीं रहते हैं, सफ़ेद हो जाते हैं, कभी कभी शाइनिंग नहीं रहती बालों में। तो वो उसके लिए मैं आज के आप आज आपके लिए बहुत ही आसान तरीके से रेमेडी लेके आई हूँ। तो ये मैंने प्याज ले लिया है, देसी प्याज है, देख सकते हो। प्याज आपको मैं आपको बता दूँ तो किस तरीके के लेना है। तो प्याज आपको थोड़ा सा पका हुआ लेना है, और पका हुआ का मतलब थोड़ा पुराना प्याज लेना है, वो बिल्कुल इस तरीके से लाल प्याज होना चाहिए। लाल प्याज, अब ये इसका रेड कलर नहीं है, आप ये पूछोगे कैसे रेड कलर कैसे करना है, तो मैं आपको बता देती हूँ। ज़्यादा मतलब जिसमें एक तो थोड़ा वाइट कलर का आता है और एक थोड़ा सा इस तरीके से डार्क पिंक कलर का आता है, उसको लाल प्याज भी बोलते हैं कुछ लोग। तो आपको वो प्याज लेना है, और जब आप इसको काटो ना तब आपकी आंखों में बहुत ही अच्छी तरीके से आंसू आने चाहिए। ऐसा वाला प्याज ही आपके बालों के लिए काम में आएगा। तो अगर आपके अभी काटते टाइम आंसू आ रहे हैं तो आप चश्मा लगा सकते हो, च्युइंगम चबा सकते हो, उससे बिल्कुल आंसू नहीं आते। तो ये मैं ये मैंने आपको ट्रिक भी बता दी, टिप भी बता दी, साथ साथ में कैसे आप इससे निपट सकते हो इस चीज़ को भी करने से वो भी बता दिया मैंने। तो आपको इस तरीके से सबसे पहले एक बड़ा साइज़ का प्याज ले लेना है, और फिर आपको लेना है इस तरीके से चाकू, और उस तरीके इस टाइप में आपको दो पीसेस में डिवाइड कर देना है। और ये अब आप देख सकते हैं मैंने लिया है अदरक कद्दूकस करने का, इसी से मैं जो चाय है ना उसमें अदरक कद्दूकस करके डालती हूँ, वही वाले से आपको ले लेना है, धुल लेना है उसको बिल्कुल अच्छी तरीके से, और इसी से प्याज का आपको कद्दूकस कर लेना है। मेनली हमको इसका प्याज का रस चाहिए। और ये आप मैं आपको अभी बता देती हूँ, ये जो रेमेडी होने वाली है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी होने वाली है, क्योंकि जिसके मतलब बाल झड़ने की प्रॉब्लम है, हेयर फॉल की प्रॉब्लम है, dandruff की प्रॉब्लम है, वो भी कम करेगा साथ साथ में ये। तो मैं अपना प्याज़ों को कद्दूकस कर लूँगी इस तरीके से, अच्छे तरीके से। प्याज़ों का जो रस होता है ना, मैं आपको डेफिनेटली बोल रही हूँ, एक बार आपने ट्राई किया ना तो मैं आपको इतना अच्छा इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा ना तो कि आप खुद भी एक बार शौक हो जाओगे। तो ये वैसे तो ये प्याज का रस आप नॉर्मली भी लगा सकते हो, बट इसमें कुछ चीज़ें मिलाने से आपकी हेयर की फास्टर ग्रोथ होगी। साथ साथ में क्या होता है ना, प्याज मैं आपको अभी बता देती हूँ प्याज के कुछ फ़ायदे हैं। तो प्याज में सबसे पहले गंजेपन को दूर करता है। जैसे आपके अभी क्या प्रॉब्लम चल रही है कि ये जो पानी है ना वो सूट नहीं करता है सभी के, और छोटे बच्चे तक नहीं बाल झड़ने की प्रॉब्लम होने लगी, बाल छोटे बच्चों तक की ना बाल झड़ने की प्रॉब्लम होने लगी है, वाइट बाल आने लगे हैं, तो वो बिल्कुल ये रेमेडी ख़त्म करने वाली है। ये अगर आपने यूज़ कर लिया तो हफ्ते में इसको तीन बार ट्राई करना है, मैं भी आपको बता देती हूँ। गर्मियाँ चल रही है तो दो तीन बार आप आप ना शैम्पू से सर धोइए, क्योंकि क्या होता है ना, आप अगर वॉश करोगे और बालों को सही रखोगे ना अच्छे तरीके से, तभी आपके हेल्दी ग्रोथ होगी और साथ साथ में बाल आपके फास्टर ग्रोथ करेंगे। तो प्याज को आपको कद्दूकस कर लेना है। तो ये मैंने कद्दूकस कर लिया है पूरे प्याज को। तो पूरा प्याज में मैंने कद्दूकस करते करते आंसू बहुत ही आए थे, तो मैं आपको अभी बता देती हूँ। ऐसे ही प्याज आपको लेना है, ये नहीं कि आपके प्याज में अगर आप कद्दूकस करो तो आंसू ही नहीं आ रहे, तो वह वाला काम नहीं आएगा। और थोड़ा सा इस तरीके से कड़वा प्याज रहता है, उसी से आपके आंसू आते हैं, तो कड़वा प्याज ही आपको लेना है इस तरीके से, जो खाने में आपको थोड़ा कड़वा लगे। दो टाइप के प्याज आते हैं, एक थोड़ा मीठा आता है, एक थोड़ा कड़वा आता है। तो कड़वा वाला प्याज आपको लेना है। कड़वा वाला ये नहीं बोल रही हूँ कि आपके बिल्कुल आप ऐसा प्याज ले, ख़राब प्याज नहीं लेना है, बिल्कुल फ्रेश ही प्याज होना चाहिए।
तो कभी आप मार्केट में जाओ तो आप ऐसे भी बोल सकते हो जो बालों के लिए प्याज होता है ना वो भी आप ले सकते हो, बट ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। नॉर्मली ये जो कड़वे प्याज भी होते हैं ना वो आराम से आ ही जाते हैं। जब आप कुछ कुछ लोगों के सलाद में भी काट कर खाते हो तो जो प्याज थोड़े थोड़े तो कुछ कुछ तो मीठे निकलते हैं और कुछ कुछ थोड़े से कड़वे निकलते हैं, तो वही वाले कड़वे प्याज आपको लेने हैं। ये जब आप खाते हो ना तो आंखों में से आंसू आते हैं, तो वही वाला आप देख सकते हो, इस तरीके से आपको ले लेना है। और वीडियो में मेरे को थोड़ा सा ज़्यादा बोलना पड़ रहा है, अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है तो मैं आपसे माफ़ी चाहूँगी, क्योंकि समझाना आपको है, क्योंकि आपको इस चीज़ को लगाना है तो उससे पहले आपको इन्फॉर्मेशन भी लेनी ज़रूरी होती है कोई भी चीज़ ट्राई करने से पहले। तो अब इस ये प्याज का रस तो मैंने ले लिया है, तो इसमें अब एक चम्मच के लगभग डालेंगे हम aloe vera gel. Aloe vera gel आपको देसी वाला लेना है, इस तरीके से आप ये देख सकते हो। नॉर्मली मैंने देसी, अब देसी तो मेरे पास था नहीं, इसीलिए मैंने थोड़ा विदेशी ले लिया। मतलब इस तरीके से मैंने डब्बा ले लिया था प्याज, इस तरीके से प्याज के साथ साथ एलोवेरा जेल का। तो एलोवेरा जेल बिल्कुल ग्रीन कलर का होना चाहिए, ग्रीन जो, क्योंकि एलोवेरा जो जेल है ना वो भी बहुत सारे कलर का आता है, एक येलो कलर का आता है, एक वाइट कलर का आता है और एक ग्रीन कलर का आता है। तो आपको ग्रीन कलर का ही लेना है क्योंकि ये सर वाला एलोवेरा जेल होता है। तो अब इसमें डाल दूँगी मैं फूल थोड़े से। फूल मैंने आप देख सकते हो गेंदे के फूल डाले हैं। अब आप कुछ लोग पूछेंगे क्यों डाला है ये, तो मैं आपको अभी बता देती हूँ इसका रीज़न भी। क्योंकि क्या होता है ना, अब आप इसको प्याज को जब लगा के रखोगे तो आपके थोड़े से बालों में प्याज की स्मेल भी आएगी, तो स्मेल किसी किसी को पसंद नहीं है, किसी किसी को इन्फेक्शन एलर्जी होती है स्मेल से, तो वो थोड़ा सा ना रोज़ एसेंस डाल सकते हो। रोज़ एसेंस मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं था और मेरे पास होगा भी मैं आपको बता देती हूँ, होता भी तो मैं इस तरीके से नहीं डालती रोज़ एसेंस, क्योंकि सभी के पास अवेलेबल नहीं होता और ऐसी चीज़ों को तो आपको लेना ही नहीं है यूज़ में जो आपके पास अवेलेबल ना हो। इसीलिए ना मैंने नॉर्मली गेंदे के फूल डाल दिए। गेंदे के फूल किसी के पास नहीं भी मिले तो रोज़ के तो मिल जाएंगे ना, किसी चीज़ के फूल तो मिलेंगे ना, उसको आपको सुखा लेना और फिर डालना, इससे खुशबू अच्छी आती है। और लास्ट में मैंने थोड़ा सा डाला था, आप देख सकते हो तेल। तेल आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हो, मैं किसी भी ब्रांड को प्रमोट नहीं कर रही हूँ कि आपको यही वाले ब्रांड का लेना है। बस तेल आपको जो आप नॉर्मली रोज़ रोज़ लगाते हो ना वही वाला आपको तेल लेना है। तो अब ये जो गेंदे के फूल तो मैंने डाल लिए थे, अब कुछ लोग ना इसको बिल्कुल छान कर नहीं लगाएंगे, छान कर नहीं लगाओ तो बालों में फंस जाएंगे फूल, इसीलिए आपको ना थोड़ा सा इसको छान लेना। और ये बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है रेमेडी। तो अभी मेरी मम्मी इसको ट्राई करेगी क्योंकि उनको बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है ये, और बहुत ही स्पीड से इससे Hairgrowth होते हैं। तो अभी मम्मी ने ना पंद्रह दिन पहले ही बाल कटवाए थे, बट इस रेमेडी को लगाने से ना आपके बाल भी स्पीड से ग्रोथ करेंगे, मैं आपको बता देती हूँ। तो ये ज़रूरी नहीं है कि अगर आपकी शैम्पू आपने नहीं किया उससे पहले लगाना है, नहीं लगाना, बाद में लगाना है। आपको केवल इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको जब भी प्रॉब्लम हो तब आप इसको ट्राई कर सकते हो। मतलब आपने तेल लगा रखा हो नहीं लगा रखा हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आपको इसको लगा लेना है। और फिर आधे एक घंटे तक रखने के बाद आपको शैम्पू करना है बालों की। तीन बार इसको ट्राई करना है। तीन जब भी बार आप ट्राई करो उसके आधे घंटे बाद आपको शैम्पू तो करना ही है। बिल्कुल फ्रेश पानी से आपके बाल धुलने और आपके फिर देखिएगा स्पीड से ग्रोथ होगी बालों की। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।